हेलो फ्रेंड, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बेलन टॉपिक को। तो बेलन टॉपिक की कुछ इंपॉर्टेंट जो फार्मूले हैं उनको हम देख लेते हैं। पूछा गया है कि बेलन का वक्र पृष्ठ, जब बेलन का वक्र पृष्ठ पूछा जाए तो उसके लिए हम लोग कौन सा फार्मूला लगाएंगे? टू पाई आर एच। क्या लगाएंगे? टू पाई आर एच। और यदि बेलन का संपूर्ण पृष्ठ पूछा जाए तो हम फार्मूला लगाते हैं two pi r h plus r. क्या लगाते हैं? टू पाई आर और ब्रैकेट में एच प्लस आर. और बेलन का आयतन पूछा जाएगा तो फार्मूला लगाएंगे पाई आर स्क्वायर एच। ये तीन फार्मूले आपको ध्यान रखना है। ये फार्मूले क्या हैं? इंपॉर्टेंट है और बार बार यूज होंगे किसमें? बेलन टॉपिक में। तो बेलन टॉपिक को आज हम लोग पूरी तरीके से समाप्त करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला पहला प्रश्न देखो बेलन से लिए हैं, क्या कहा गया है? कह रहा है कि सात मीटर त्रिज्या वाले पंद्रह मीटर गहरे कुएं का आयतन ज्ञात करो। अब कुआं कैसा होगा? कुआं तो कुछ इस टाइप का होगा। कुआं हमारा क्या होगा? कुछ इस टाइप का होगा। होता है कुआं इस टाइप का, यानी ये हमारा क्या एक तरीके से बना है बेलन। उसने यहाँ पर कहीं पर बेलन का जिक्र नहीं किया है, लेकिन कुएं शब्द का जिक्र कर दिया है। जब कुआं होगा तो आप सबको पता है कुआं बेलन की तरह होगा, तो हमें बेलन का आयतन ज्ञात करना है। क्लियर है यहाँ तक? तो सबसे पहले हम बेलन का आयतन निकाल लेंगे। तो बेलन का आयतन, बेलन का आयतन बताओ कितना होगा? अभी आप देख करके आए हो, फार्मूला बोलो क्या होगा? Pi r square h. Very good, ये फार्मूला आपका बेलन के आयतन का होगा। क्लियर है? अब देखो इसमें हमको क्या क्या गिवन है। ये दे रखा है सात मीटर त्रिज्या, यानी आर आपको जो दे रखा है वो कितनी है? सात मीटर है। पंद्रह मीटर ऊंचे, यानी एच जो दे रखा है वो पंद्रह मीटर है। सारी चीज़ तो दे रखी, आर भी मिल गया और एच भी मिल गया, बस मान डाल देना है यहाँ पे। तो मान रखोगे, पाई का मान क्या हो जाएगा? बाईस बटे सात। आर की जगह कितना रखेंगे? सात, यानी सात गुणे सात, और एच की जगह कितना है? पंद्रह। तो ये सात से ये सात कट जाएगा, गुणा कर लेते हैं। सात दूनी चौदह के चार से मिला एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन को फिर से पंद्रह से गुणा कर देंगे तो पंद्रह चक्कू साठ, जीरो छः मिलेगा, पंद्रह पचे पचहत्तर और पचहत्तर और छः कितना हो जाएगा? इक्यासी, इक्यासी का एक हो जाएगा, हासिल मिलेगा आठ, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह आठ कितना हो जाता है? पंद्रह आठ तेईस, कितना होता है? पंद्रह आठ तेईस, यानी कितना आ जाएगा? तेईस सौ दस घन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर नहीं मीटर में आएगा, है ना, क्योंकि सारी त्रिज्याएं यहाँ भी मीटर में, यहाँ भी मीटर में। तो आयतन हमेशा घन में निकाला जाता है। आयतन किस में निकलेगा? घन में, तो घन मीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? घन मीटर हो जाएगा। कितना? तेईस सौ दस घन मीटर। किस ऑप्शन में दे रखा है? तेईस सौ घन मीटर, तेईस सौ दस घन सेंटीमीटर नहीं होगा, क्या होगा? मीटर होगा। क्लियर है? तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है मेरे दोस्त, समझ में आया? चलो अगले प्रश्न से हम और अच्छे से समझ लेंगे। आपको समझ में नहीं आया एक बार इसको फिर दोबारा से वीडियो को प्ले करके अच्छे समझिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा। आगे देखो अगले प्रश्न को।
अगला प्रश्न है कि बेलन की ऊंचाई ज्ञात करो। यहाँ पर आपको बेलन की ऊंचाई पूछा गया है। क्या पूछा गया? ऊंचाई, जिसका वक्र पृष्ठ आपको दे रखा है सत्तर सत्तर पाई वर्ग मीटर तथा व्यास दे रखा है दस सेंटीमीटर। तो यहाँ से देखो गिवन क्या क्या है, गिवन है आपका वक्र पृष्ठ, क्या दे रखा है, तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ होता है उसका फार्मूला क्या होता है, तो आप कहोगे टू पाई आर एच, यही तो होता है बेलन का वक्र पृष्ठ। और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है मेरे दोस्त, सत्तर पाई वर्ग ये दे रखी है। देखो ये पाई से ये पाई कट गया, काट देंगे, टू से काटोगे तो यहाँ सत्तर को आधा करोगे पैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ क्या बचा, आर एच, आर एच कितना बचा आपका है पैंतीस। देखो जो जो दिया है हम सेम वही कर रहे हैं, कुछ अलग नहीं कर रहे हैं। यहाँ से आ जाओ, बेलन का व्यास दे रखा है कितना, दस, तो जब व्यास दे रखा है, व्यास आपका दे रखा है दस, तो त्रिज्या आपकी क्या हो जाएगी, त्रिज्या इसकी आधी होगी तो ये कितनी हो जाएगी, पाँच मीटर। त्रिज्या कितनी आ गई, पाँच सेंटीमीटर। कितनी आ गई, पाँच सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मान रख लेते हैं, तो त्रिज्या की जगह हम पाँच रख देंगे और गुणे एच बराबर कितना है, पैंतीस। तो यहाँ से एच से काटोगे पाँच सत्ते पैंतीस, तो एच बराबर कितना आ गया आपका, सात सेंटीमीटर। कितना आ गया, सात सेंटीमीटर आ गया। तो यहाँ पर बेलन की ऊंचाई जो होगी वो कितनी हो जाएगी, सात सेंटीमीटर हो जाएगी। ऑप्शन बी के साथ में एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, आगे चलें, आगे चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखो क्या कहा गया है। अगला प्रश्न है पांचवा। पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है कि बेलन का व्यास सात सेंटीमीटर है। बेलन का व्यास कितना है, सात सेंटीमीटर तथा ऊंचाई त्रिज्या की दो गुनी है। तो यहाँ पर बात करते हैं ऊंचाई, तो व्यास कितना है, व्यास है सात सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या आर, त्रिज्या व्यास की आधी होती है यानी सात बटे दो सेंटीमीटर हो जाएगी। यहाँ तक क्लियर है। ऊंचाई जो है त्रिज्या की दो गुनी है, तो जो ऊंचाई एच कितनी हो जाएगी, त्रिज्या कितनी है, त्रिज्या है सात बटे दो, इसकी दो गुनी दो से गुणा कर देंगे तो कितनी हो जाएगी, सात में सात सेंटीमीटर। कितनी हो जाएगी, सात सेंटीमीटर, ठीक है। त्रिज्या की ऊंचाई कितनी आ गई, सात सेंटीमीटर। हमको पूछा गया है बेलन का वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ का फार्मूला क्या होता है, वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है टू पाई आर एच, यही होगा। तो मान रख लेते हैं, टू पाई का मान कितना रखेंगे, बाईस बटे सात, आर कितनी है, आर देखो कितनी है, सात बटे दो, और एच कितनी है, सात, यही तो आएगा। बस मान रख कट कर लो, सात से सात कट गया, दो से ये दो कट गया, गुणा करोगे बाईस को सात से करोगे, सात दो चौदह के चार से मिला एक, सात दो चौदह एक पंद्रह, कितना आ जाएगा, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, किस ऑप्शन में मिलेगा, ऑप्शन हमारा बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर। क्लियर है मेरे दोस्त, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न देखो क्या कहा गया है, एक बेलन का वक्र पृष्ठ एक सौ दस पाई वर्ग सेंटीमीटर है। वक्र पृष्ठ आपको यहाँ पर दे रखा है, कितना है? एक सौ दस पाई। ऊंचाई आपको दे रखी है, कितनी है? पाँच सेंटीमीटर। तो बेलन का क्या पूछा गया? व्यास पूछा गया है। यहाँ पर बेलन का व्यास ही वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला रख लेते हैं। तो बेलन का वक्र पृष्ठ फार्मूला क्या होता है? Two pi R H. Simple सा है, कितना दे रखा है? एक सौ दस पाई। ये देखो पाई से हम पाई काट कर देंगे, कट हो गया। दो से काटोगे, दो से काटोगे एक सौ को तो पचपन आ जाएगा, यानी आर और एच की वैल्यू कितनी आ गई? पचपन आ गई। देखो इन दोनों में से कुछ दे रखा है तो आपको हो गया ऊंचाई जो है वो दे रखी है पाँच सेंटीमीटर, तो आर गुणे ऊंचाई कितना है पाँच, बराबर कितना हो जाएगा ये पचपन। पाँच से काट दोगे तो आर बराबर कितना हो जाएगा, पाँच से काटोगे पाँच एक कम पाँच, इधर काटोगे ग्यारह पचे पचपन, यानी आर जो आ गया वो ग्यारह सेंटीमीटर हमारा आ गया। क्या आ गया? ग्यारह सेंटीमीटर आ गया। क्लियर है? आर हमारा कितना आ गया तो ग्यारह सेंटीमीटर आ गया। यहाँ तक क्लियर है मेरे दोस्तों। अब लेकिन पूछा क्या है? पूछा है उसने व्यास, निकला क्या है? त्रिज्या। ऐसा नहीं करना कि ये लगा देना उधर चले आना, बोलना हमारा आंसर तो एकदम करेक्ट हो गया, बी ऑप्शन में दे रखा था। तो आप यहाँ आओगे तो गलत हो जाएगा। आप ध्यान देकर पूछना, पूछा क्या गया है, तो व्यास पूछा गया है। तो आपको पता है व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है, त्रिज्या का दो गुना होता है, यानी ग्यारह को हम दो, दो से गुणा कर देंगे तो कितना मिल जाएगा? बाईस मिल जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बाईस सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑप्शन डी हमारा, सी हमारा जो होगा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you मेरे दोस्त, धन्यवाद।